बच्चों अब रुची हमें दिखाएंगी उष्ट आसन इस आसन में उष्ट मतलब उट जैसी आकृती बनने के कारण इसे उष्ट आसन कहते है सबसे पहले बजरासन में बैठो फिर घुटनों के बल खड़े हो जाओ अब श्वास अंदर लेते हुए सेड और गर्दन को पीछे की ओर जुकाते हुए कमर को उपर उठाओ साथ ही साथ धीरे से दाहिना हाथ दाहिनी एडी पर रखो हाथ इस प्रकार रखो कि अंगुलियां अंदर की ओर हो इसी प्रकार बाया हाथ बाई एडी पर रखो हाँ ऐसे यह हुआ उष्ट्रासन अब श्वास छोड़ते हुए एडीों पर बैठ जाओ इस प्रकार तीन चार बार करो यह आसन श्वासन तंत्र के लिए बहुत लाबकारी है फेफ़डों को स्वस्त एवं मजबूत बनाता है यह जो यह जब एक पर जाओ उट्ड़्या है कर दो कर दो